Hello my dear students, my dear students, आप सभी के लिए ऑब्जेक्टिव का क्रैश कोर्स चल रहा है और उसी क्रैश कोर्स के आप सिलसिले में हम लोग पहुंच गए हैं CURRENT ELECTRICITY में। और CURRENT ELECTRICITY में ऑलरेडी हम लोग दो लेक्चर देख चुके हैं, यानी कि दो क्लासेस आपकी ऑलरेडी हो चुकी है ऑब्जेक्टिव की। और आज तीसरा लेक्चर है जिसमें हम लोग थ्योरेटिकल क्वेश्चन, आज भी हम लोग कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन करेंगे my dear. इसके बाद के जो दो तीन लेक्चर होंगे वो my dear CURRENT ELECTRICITY से रिलेटेड जो आपके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं उनके होने वाले हैं। और हर चैप्टर के साथ ऐसे ही होगा, पहले कुछ दो तीन लेक्चर आपके होंगे ऑब्जेक्टिव के थ्योरेटिकल और फिर बाद के दो तीन होंगे न्यूमेरिकल, ताकि कहीं से भी my dear एक भी क्वेश्चन आपका मिस ना हो। टारगेट याद है 35 बाई 35 my dear. शुरू करते हैं आज का क्लास my dear. पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या है। ऑब्जेक्टिव में हमारे पास टाइमिंग कम होती है, 15 से 20 मिनट, उसमें हम लोगों को 7-8 क्वेश्चन करना होता है my dear. और फिजिक्स है ये, हर क्वेश्चन को समझ के चलना है, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन कहता है in series combination of resistance which quantity is same my dear, यानी कि प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम में या श्रेणी संयोजन में आपको बताना है कि कौन सी राशि समान रहती है। अगर आपको ये बात याद नहीं होगी तो यकीन मानिए फिर आपसे सर्किट का क्वेश्चन, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आपसे नहीं बनेगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। जब मैंने सुबह की क्लासेस में सब चीज़ें पढ़ाई थी तो मैं चिल्ला चिल्ला के ये बात बताया था कि आपको ये बात दिमाग में बैठा के रखनी है कि सीरीज कॉम्बिनेशन और पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या सेम होता है और क्या डिफरेंट होता है my dear. तो अगर सीरीज कॉम्बिनेशन की आप बात करेंगे तो उसमें करंट सेम और पैरेलल में क्या सेम, बोला सर पैरेलल में वोल्टेज पोटेंशियल ऑलवेज सेम रहता है। तो हमें याद रखना है कि सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट की वैल्यू सेम, क्योंकि करंट की वैल्यू इसलिए सेम होती है क्योंकि करंट के जाने का रास्ता एक ही होता है, इसलिए जब तक करंट दो चार रास्ते नहीं मिलेंगे करंट डिवाइड नहीं होगा, बटेगा ना my dear. और वो कहाँ होता है, पैरेलल में। तो पैरेलल में आपका करंट बट जाता है, करंट अलग-अलग हो जाता है, लेकिन सीरीज में करंट सेम रहता है। तो क्या होने वाला है हमारा आंसर my dear, current यानी कि धारा क्या होगी, श्रेणी क्रम में सेम रहती है। और ऐसा ही OBJECTIVE QUESTION कैपेसिटर में याद दिला दूं आप सभी के लिए कि अगर यहाँ रेजिस्टेंस ना लिख करके एग्जाम में अगर कैपेसिटर लिखा गया होता, संधारित्र लिखा गया होता, तो आपसे पूछता कि कौन सी राशि समान होती है, तो आप क्या बताते, बोले सर आवेश।
इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर चार्ज रेस्ट कंडीशन में है तो वहां पे चार्ज होगा, और यहाँ पे CURRENT ELECTRICITY में वही चार्ज क्या होता है, फ्लो करता है, तो चार्ज के फ्लो को करंट बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या सेम रहेगा, बोला सर करंट सेम रहेगा। और चाहे कैपेसिटर हो या आपको चाहे रेजिस्टेंस हो, दोनों ही केसेस में पैरेलल कॉम्बिनेशन में वोल्टेज यानी कि पोटेंशियल सेम रहता है my dear. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत शानदार क्वेश्चन है और ये मैं आप सुबह वाली बैच में मैंने आप सभी को पढ़ा रखा है, ठीक है। The ratio of, यहाँ से NUMERICAL QUESTION भी बनता है my dear, और ऐसा NUMERICAL QUESTION हम लोग कैपेसिटर पे कर चुके हैं ऑलरेडी, और आपको ऐसा NUMERICAL QUESTION आपको रेजिस्टेंस पे भी करवाऊंगा। क्या कहता है कि the ratio of equivalent resistance in parallel to series combination when n equal resistances are arranged. समझेंगे, हिंदी में समझेंगे। कहता है कि n प्रतिरोध है, कितना प्रतिरोध लगा हुआ है किसी अरेंजमेंट में, किसी व्यवस्था में n प्रतिरोध लगा हुआ है my dear. अब हम क्या करते हैं कि उन n प्रतिरोधों को एक बार पैरेलल में जोड़ते हैं और फिर उन्हीं n प्रतिरोधों को एक बार सीरीज में जोड़ते हैं। एक बार पैरेलल में, एक बार समानांतर क्रम में जोड़ दिया सबको, एक बार सीरीज में श्रेणी क्रम में सबको जोड़ दिया। तो समानांतर क्रम में जोड़ने पे जो समतुल्य प्रतिरोध निकलेगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकलेगा, और जो श्रेणी क्रम में सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ने पे जो आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकलेगा, उन दोनों का रेशियो क्या होगा, अनुपात क्या होगा, क्वेश्चन हमसे ये कहा जा रहा है my dear. तो हमने आप सभी के लिए शॉर्ट ट्रिक पढ़ा रखा था कि अगर, अगर आपके लिए अगर क्वेश्चन में ये दिया जाए, क्या दिया जाए कि इक्वल रेजिस्टेंस हो जाए, मतलब कि रेजिस्टेंस की वैल्यू सेम हो जाए, सेम हो जाए रेजिस्टेंस की वैल्यू, तो हम लोग सीरीज कॉम्बिनेशन में, सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या करते हैं, इक्विवेलेंट निकालने के लिए सीरीज कॉम्बिनेशन में डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देते हैं एन से, ठीक है। सीरीज में क्या करते हैं, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देते हैं एन से। अगर एन को रेजिस्टेंस है तो एक रेजिस्टेंस की वैल्यू में एन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इक्विवेलेंट मिल जाएगा। वहीं अगर पैरेलल है, पैरेलल है my dear, तो पैरेलल के लिए क्या करते हैं, पैरेलल के लिए आर बाई एन कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। एन में सीरीज में एन से मल्टीप्लाई और पैरेलल में एन से डिवाइड कर देते हैं। अब हमसे पूछा जा रहा है सर क्वेश्चन में कि आप R P by R S बताइए, R P by R S बताइए my dear, R P by R S. तो बोला सर ये क्या हो जाएगा, R by N, N by R. तो यहां से हम निकाल पाएंगे, अच्छा P by R P by N, तो क्या हो जाएगा यहां से बताइए, ये क्या मिलेगा my dear आपको, देखेंगे क्या मिलने वाला है, ये आर से आर कट जाएगा तो क्या मिलेगा, वन बाई एन स्क्वायर। क्या मिलने वाला है, वन बाई एन स्क्वायर। बोला सर कहीं ऑप्शन में दे रखा है क्या, बोला सर बिल्कुल दे रखा है, ये रहा ऑप्शन नंबर डी।
पैरेलल बाई सीरीज कितना हो जाएगा, one by square, N square. अगर इसी में हमसे सीरीज बाई पैरेलल पूछ दिया होता तो क्या हो जाता, एन स्क्वायर, ये हो जाता, ये हो जाता। और याद कीजिए कैपेसिटर का अगर कॉम्बिनेशन होता माय डियर, अगर यहीं रेजिस्टेंस की जगह कैपेसिटर दे दिया जाता तो हमारा आंसर पैरेलल बाई सीरीज ये हो जाता और सीरीज बाई पैरेलल ये हो जाता। आ रहा है बात समझ में? यहाँ उल्टा होता है, कैपेसिटर और रेजिस्टेंसेस का कॉम्बिनेशन एक दूसरे के उल्टा होते हैं, इसीलिए हम लोग का यहाँ पैरेलल अपॉन सीरीज क्या होगा, वन बाई एन स्क्वायर होगा, और सीरीज अपॉन पैरेलल क्या होता है, प्लस सर एन स्क्वायर होता है। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है, equivalent resistance in parallel to series, मतलब पहले पैरेलल में है फिर सीरीज में, तो पैरेलल अपॉन सीरीज पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा, वन बाई एन स्क्वायर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कहता है कि the value of internal resistance of cell is, cell का आंतरिक प्रतिरोध का कुछ नहीं करना है, फॉर्मूला बता देना है माय डियर जस्ट कि सेल का आंतरिक प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या होता है। तो आप सभी को याद होना चाहिए सेल के आंतरिक प्रतिरोध का फॉर्मूला कि ईएमएफ में से किसी सेल के ईएमएफ में से हम लोग टर्मिनल वोल्टेज को माइनस कर देते हैं, फिर उसी टर्मिनल वोल्टेज से डिवाइड कर देते हैं, फिर ओवरऑल करके एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर देते हैं। मतलब कि क्या हो जाएगा, R is equal to E by V upon V होना चाहिए, पर यहाँ E है। देखिए कंफ्यूजन होता है, मैं बार बार हर ऑब्जेक्टिव क्लास में बताता हूँ कि सिली मिस्टेक्स होने की पूरी 100% संभावनाएं होती हैं ऑब्जेक्टिव के अंदर, और ऑब्जेक्टिव में ऐसे ऑब्जेक्टिव के ऑप्शन सेट किए जाते हैं ये आपसे गलतियाँ हो जाए माय डियर, इस बात का ध्यान रखेंगे। यहाँ पे नीचे में भी होना चाहिए, यहाँ ई है, और आप तुरंत टिक कर देते कि हाँ भाई E minus V upon E into R है, ये यही हो जाएगा, पर नीचे में होना चाहिए था टर्मिनल पोटेंशियल। ये ई सेल का विद्युतवाहक बल होता है, ई क्या होता है, सेल का विद्युतवाहक बल, और V क्या होता है, पोटेंशियल वोल्टेज होता है एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के अलोंग, बाहरी प्रतिरोध में कितना वोल्टेज है वो होता है आपका V, और ई होता है विद्युतवाहक बल, और ये आर बाहरी प्रतिरोध होता है, आर आंतरिक प्रतिरोध होता है। तो क्या होता है, E minus V upon V into R. तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर सी हो जाएगा। ठीक है माय डियर, अगर जिन्हें नोट करना है वो लोग नोट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आपका ये लेक्चर खत्म हो जाएंगे, 6-7 CURRENT ELECTRICITY के खत्म हो जाएंगे, उसके 2-3 दिन के बाद मैं इसको आपको दे दूंगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे माय डियर, अपने फोर्थ क्वेश्चन पे हम लोग अब चलते हैं। देखिए क्या क्वेश्चन कहता है। आ गया माय डियर किरचॉफ्स का लॉ। किरचॉफ्स लॉ आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, CURRENT ELECTRICITY का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जो वीवीआई आप बात करते हैं ना, जिसके वीवीआई वीवीआई, वो यही वीवीआई क्वेश्चन है माय डियर। CURRENT ELECTRICITY का सबसे ज़्यादा वीवीआई अगर टॉपिक है कोई तो वो है my dear Kirchhoff's का नियम my dear. तो दो नंबर के क्वेश्चन में, एक नंबर के क्वेश्चन में, पाँच नंबर के क्वेश्चन में या C.B.S.E board के अंदर तीन नंबर के क्वेश्चन में भी बहुत आसानी से कैसे हर दम एग्जाम के अंदर आता ही रहता है। तो किरचॉफ्स लॉ से दो OBJECTIVE QUESTION मोस्ट कॉमन है जो हमेशा अक्सर आते रहते हैं, वो आपके सामने मैंने रखा हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर्थ और क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि the junction law follow which law of conservation my dear, यानी कि किरचॉफ्स ने दो नियम दिए हैं। आप सभी को पता है कि किरचॉफ्स ने कितने नियम दिए हैं my dear, दो नियम दिए हुए हैं। एक संधि का नियम बोलते हैं या धारा का नियम बोलते हैं, और दूसरा हम लोग आपको बंद पास का नियम कह लिए या फिर इसको आप लोग वोल्टेज का लॉ कह लेते हैं। तो दो लॉ है, एक हमारा जंक्शन लॉ और दूसरा है लूप लॉ। एक है हमारा जंक्शन लॉ, एक है जंक्शन लॉ और एक है लूप लॉ। एक जंक्शन लॉ, एक लूप लॉ, दो लॉ किरचॉफ्स ने दिया हुआ है। तो जंक्शन में क्या बताते हैं वो कि जंक्शन में कहते हैं, संधि के नियम में वो कहते हैं कि किसी संधि, किसी भी ज्वाइंट पर, किसी सर्किट के किसी पॉइंट पर या किसी ज्वाइंट पे या किसी जंक्शन पे जितनी धारा आती है उतनी धारा, उतनी ही करंट उसी टाइम पे एट अ टाइम बाहर निकल जाती है my dear. Kirchhoff's का करंट लॉ कहता है, जंक्शन लॉ कहता है कि किसी जंक्शन पर, किसी सर्किट के अंदर किसी जंक्शन पर यानी किसी पॉइंट पर जितनी करंट आएगी उसी टाइम पर उतनी ही करंट बाहर निकल जाती है। इनकमिंग करंट आउटगोइंग करंट के इक्वल हो जाता है एट अ टाइम, जिस टाइम पे आता है उसी टाइम पे। यानी कि ये जो जंक्शन होता है वो किसी प्रकार के करंट को अपने पास कंज्यूम करके नहीं रखता है। और, और इसका मतलब तो ये हुआ कि करंट अगर वहां पे नहीं रुक रहा है, इसका मतलब करंट है क्या my dear? तो बोला सर चार्ज का फ्लो होता है करंट, इसका मतलब जितना करंट आ रहा है उतना जा रहा है, इसका मतलब तो जितना चार्ज आया उतना चार्ज चला गया। इसका मतलब ये हुआ कि चार्ज क्या है, कंजर्व है my dear. हमारे यूनिवर्स में, नेचर में चार फंडामेंटल कंजर्वेशन लॉ होते हैं। एक होता है ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत, एक होता है आवेश संरक्षण सिद्धांत, एक होता है रैखिक संवेग और चौथा होता है आपका कोणीय संवेग। चार तरह के संरक्षण सिद्धांत होते हैं आपका energy conservation, charge conservation, linear momentum conservation और एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन। चार तरह के कंजर्वेशन के लॉ होते हैं। उसमें से हमारा आपने देखा कि जितना चार्ज आएगा उतना चार्ज चला जाएगा, जितना करंट आएगा उतना करंट जाएगा। इसका मतलब चार्ज यहाँ पे क्या है, कंजर्व है। तो आपका संधि का नियम क्या कहता है कि चार्ज हमेशा क्या रहेगा, कंजर्व। तो चार्ज कहाँ है, बोला सर यहाँ है, आवेश यहाँ है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, उसके आगे चलते हैं my dear, पांचवें नंबर पे क्वेश्चन पे कहता है The Kirchhoff's loop law follows which law of conservation. बिल्कुल आपकी बार सेकंड लॉ में पूछ रहा है आपसे, यानी कि लूप लॉ बंद पास के नियम में क्या चीज संरक्षित रहता है my dear. तो बंद पास लूप लॉ को हम लोग वोल्टेज का नियम कहते हैं। देखिए आपको नाम याद है ना my dear, तभी आप क्वेश्चन कर जाएंगे। पहला का नाम था आपको क्या नाम था पहला का, जंक्शन लॉ या करंट लॉ। अगर करंट और वोल्टेज लॉ याद है my dear तो आप कर जाएंगे। करंट लॉ में करंट आएगा उतना जाएगा, इसका मतलब कि करंट का फ्लो क्या है, चार्ज, यानी कि चार्ज क्या रहेगा, कंजर्व, तो चार्ज हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरे में वो वोल्टेज लॉ नाम देते हैं, बंद पास का नियम या लूप लॉ। एक लूप में कहते हैं कि एक लूप में, लूप का मतलब सर्किट का एक छोटा सा टुकड़ा, सर्किट के एक छोटे से टुकड़े को हम लूप बोल रहे हैं। तो लूप में टोटल जितना भी वोल्टेज होगा उसका समेशन जीरो के बराबर होता है my dear, ये कहते हैं। तो इसका मतलब वोल्टेज की आप बात ही कर रहे हैं तो वोल्टेज को मैं पोटेंशियल को न जाने आपको कितनी बार बता रखा है, पोटेंशियल एक तरह से एनर्जी ही है। तो पोटेंशियल अगर एनर्जी ही है तो यहाँ पर क्या होगा, एनर्जी कंजर्व रहेगा, ऊर्जा क्या रहता है, संरक्षित रहता है, किसमें, उनके लूप लॉ के अंदर। तो ऊर्जा कहाँ है, बोला सर ऊर्जा ये रहा एनर्जी, ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आवेश हो गया, ये संवेग हो गया, मोमेंटम और फोर्स। अच्छा my dear, इन दोनों ऑप्शन में दोनों में आपको बल दे रखा था, अरे बल खोलने कोई कंजर्व रहता है my dear, तो ये ऑप्शन ऐसे ही दे रखा है, बस मान के चलिए, उसका तो कोई यूज ही नहीं है क्योंकि हमारे पास नेचर के अंदर चार ही कंजर्वेशन है। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे six number question, most important question में से एक सिक्स नंबर क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है, पोटेंशियोमीटर से रिलेटेड। पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी को अगर आपको बढ़ानी है तो आपको क्या करना पड़ता है। पोटेंशियोमीटर की सुग्राहिता, विभव मापी की सुग्राहिता अगर बढ़ानी है तो हमें क्या करना पड़ता है। तो कुछ बच्चों को पता नहीं होगा, मैं उनको बता दूं कि सुग्राहिता का मतलब ये है, सेंसिटिविटी का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ कितना एक्टिव है अपने काम के प्रति, कोई भी चीज़ कितना एक्टिव है। मतलब अगर आप पढ़ाई के प्रति एक्टिव हैं my dear, तो मैं बोल चुका हूँ पढ़ाई के प्रति अगर आप एक्टिव हैं, इसका मतलब ये है कि आप हर एक छोटी सी छोटी बात को पढ़ के जाएंगे एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चन आएगा वो ना ही मुझे पता है और ना ही आपको पता है। बस इतना पता है हम दोनों को कि सिलेबस से ही क्वेश्चन आएगा। तो मेरा काम है आपका फुल सिलेबस पढ़ा देना, तो आपका भी काम है कि आपको फुल सिलेबस पढ़ के जाना। अगर आपकी ये सोचेंगे कि कोई हमें वीवीआई क्वेश्चन दे दे, दस को पढ़ ले, जैसे आप रोज करते हैं, रोज मांगते हैं लोगों से और मुझसे भी, तो ये काम गलत है। और ये इसको आप बोलेंगे कि आप सेंसिटिव नहीं है फिर अपनी पढ़ाई के प्रति my dear. अगर आप अपनी पढ़ाई के प्रति सेंसिटिव है तो आपको हर टॉपिक पढ़ के जाना है, आपको वीवीआई क्वेश्चंस पे नहीं जाना है, होल सिलेबस पढ़ के जाइए। यकीन मानिए 90 से ज़्यादा मार्क्स आपका फिजिक्स के अंदर आसानी से आएगा my dear, अगर आप बस इस बात को फॉलो करेंगे। चलिए तो यहाँ सेंसिटिविटी का मतलब यही था कि अपने काम के प्रति कितना जागरूक होना। तो बोला सर पोटेंशियोमीटर का क्या काम है? पोटेंशियोमीटर करता है, नाम ही से जाइए, विभव मापी, विभव को मापता है माय डियर। तो उसके लिए क्या है, सुग्राहिता मतलब सेंसिटिविटी उसकी ज़्यादा कब होगी। अगर आपकी सुग्राहिता हम बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए क्या होता है, फॉर्मूला हम लोग पढ़े हुए हैं कि V is equal to K into L। ये जो K होता है ये पोटेंशियल ग्रेडियंट इसको बोलते हैं, विभव प्रवणता बोलते हैं K को। यानी कि अगर इस K is equal to आप लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये L जाकर के डिवाइड कर जाएगा, तो K is equal to क्या हो गया my dear, V by L और वन बाई K sensitivity of क्या पोटेंशियोमीटर कहलाता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि K is equal to जो है आपका है V by L, ठीक। तो अगर सेंसिटिविटी की बात करेंगे तो सेंसिटिविटी अगर S है तो S is equal to होता है वन बाई के। सेंसिटिविटी क्या होता है, रेसिप्रोकल होता है, उल्टा होता है पोटेंशियल ग्रेडियंट के। इसका मतलब अगर आप उल्टा करेंगे K को तो K का वैल्यू V by L, तो क्या हो जाएगा, L by V हो जाएगा my dear. क्या हो जाएगा, L by V हो जाएगा। यानी कि अगर सेंसिटिविटी को आपको बढ़ानी है तो पोटेंशियोमीटर की लंबाई, लेंथ को बढ़ाना होता है। क्या होता है, लेंथ को बढ़ाना होता है। जो वायर उस पर लपेटे होते हैं उस वायर की लेंथ को हमें इंक्रीज करना पड़ता है, तार की लंबाई को बढ़ानी पड़ती है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ये रहा ऑप्शन नंबर बी, जिसमें कहा जा रहा है लेंथ यानी कि लंबाई। तो लंबाई को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे अगर पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी हमें बढ़ानी है। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पे चलते हैं माय डियर, बढ़ते हैं माय डियर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज के लिए हम लोग अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखेंगे अगला कुछ क्वेश्चन देखेंगे क्या कहता है। Question number seven, which material is used in electric heater. जो हीटर हम इस्तेमाल करते हैं उसमें कौन सा मटेरियल हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो बोला सर ऐसा मटेरियल हम लोग इस्तेमाल करेंगे जो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करे, हीट जनरेट करें, क्योंकि हीटर में सर हमें हीटर जनरेट करवाना है, तो ऐसा मटेरियल हमें इस्तेमाल करना है जिसका क्या हो, हीटिंग जो है ज़्यादा से ज़्यादा हीट जनरेट करता हो। तो आपको ये वाला टॉप क्वेश्चन आपको एकदम याद रखना है। किसका इस्तेमाल करते हैं माय डियर, नाइक्रोम का। किसका इस्तेमाल करते हैं, नाइक्रोम का इस्तेमाल करते हैं। इलेक्ट्रिक हीटर के अंदर नाइक्रोम का इस्तेमाल करेंगे, या अगर इलेक्ट्रिक हीटर के जगह पे आपसे प्रेस भी बोलता है, जो कपड़ा पे हम लोग आयरन करते हैं तो प्रेस भी बोलता था, प्रेस में भी हम लोग नाइक्रोम का मटेरियल तार लगा होता है, तो नाइक्रोम का हम लोग इस्तेमाल करते हैं माय डियर। बहुत फटाक से हीट जनरेट करता है नाइक्रोम, जैसे करंट सप्लाई होगा तुरंत हीट जनरेट होना शुरू हो जाता है माय डियर, ठीक है। तो नाइक्रोम का इस्तेमाल करते हैं किस में, चाहे कहें इलेक्ट्रिक हीटर के अंदर, चाहे हमारे इलेक्ट्रिक प्रेस के अंदर, दोनों ही केसेस में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, नाइक्रोम का इस्तेमाल करते हैं। और टंगस्टन लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर डी, कुछ बच्चे टंगस्टन टिक कर देते हैं, हमारी टंगस्टन का इस्तेमाल करते हैं बल्ब की फिलामेंट, जो हमारी 100 वाट वाली बल्ब जो आती है my dear ना, वो बड़ा सा जो लाल वाली लाइट देती है, वो हमारे टंगस्टन, उसमें टंगस्टन लगा होता है। और जो एलईडी है तो एलईडी है, ये तो मॉडर्न फिजिक्स में हम लोग पढ़ेंगे एलईडी का कॉन्सेप्ट कि कैसे लाइट बल्ब से निकलता है, इसमें फोटो डायोड का कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ेंगे और कैसे फोटोन्स बाहर निकलती हैं और फोटोन्स के फॉर्म में फोटोन जब निकलती हैं तो एनर्जी रिलीज करती हैं लाइट के फॉर्म में। तो ये टंगस्टन हमारा इस्तेमाल होगा बल्ब के फिलामेंट में, किसमें? बल्ब के फिलामेंट में। खैर हम लोग अभी तो फिलामेंट यूज ही नहीं करते हैं, एलईडी सब यूज करते हैं। चलिए अभी 8 नंबर क्वेश्चन क्या कहते हैं, which material is used in fuse wire. जो घर में फ्यूज लगाते हैं उसमें कौन सा वायर यानी कौन सा मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं, यानी किस मटेरियल का वो तार जो है, जो पतला सा फ्यूज में हमने लगाते हैं, फ्यूज में एकदम पतला वायर लगाया जाता है my dear, तो वो कौन सा वायर होता है, किस मटेरियल का होता है? बोला सर कॉपर का। नॉर्मली हम लोग किसका लगाते हैं? तांबे का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं? कॉपर का। यहाँ पे सब हिंदी लिखा हुआ है इसलिए हिंदी इस वाले ऑप्शन में नहीं लिखा, क्योंकि सारा का ऑप्शन यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ था। तो कॉपर तांबे का इस्तेमाल करते हैं। और जो हम लोग घरों में जितने वायर भी लगाते हैं, ये सारे तार जो हम लोग घर में लगाते हैं सब किसके होते हैं? तांबे के, कॉपर के वायर होते हैं। कुछ जगहों पे लोग एल्युमिनियम का इस्तेमाल करता है, लेकिन एल्युमिनियम से बेहतर हमारे लिए कौन है? कॉपर है। तो हमारा क्या होता है बना हुआ? कॉपर, तांबा। आपको याद रखना है कि फ्यूज वायर में हम लोग तांबे का इस्तेमाल करते हैं। और ये क्वेश्चन का आंसर मुझे लगता है कि 100% बच्चे दे सकते हैं, क्योंकि सब अपने घरों में देखते हैं कि कॉपर का तार है। अगला क्वेश्चन और आज के लिए हम लोग का आखिरी question, Wheatstone bridge is used for comparing. किस चीज का कंपैरिजन करने के लिए किस चीज का तुलना करते हैं हम लोग हीटस्टोन ब्रिज से? हीटस्टोन ब्रिज जो किरचॉफ्स लॉ का एक एप्लीकेशन है, उससे हम लोग क्या चीज निकालते हैं, किसकी तुलना करते हैं my dear? सभी को पता है, आप सभी को पता है कि सर हीटस्टोन ब्रिज में 4 रेजिस्टेंस लगा होता है, 4 प्रतिरोध लगा होता है, उसमें से 3 प्रतिरोध का मान हमें पता होता है और चौथे प्रतिरोध की वैल्यू, चौथे रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें निकालनी होती है, बाकी के 3 के फॉर्म में उनके रूप में निकालनी होती है। और आप सभी बैलेंस कंडीशन पे हीटस्टोन ब्रिज में आपको सभी को पता है P by Q is equal to R by S, P और क्यू ऊपर के दो रेजिस्टेंस होते हैं और आर बाई एस नीचे के दो रेजिस्टेंस होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एस अगर अननोन है और ये तीनों पता है तो एस की वैल्यू निकाल लेंगे। मतलब कर क्या रहे हैं, रेजिस्टेंस का कंपैरिजन करते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस कहाँ ऑप्शन दे रखा है, बोला सर ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतिरोध की तुलना हम लोग करते हैं किससे, हीटस्टोन ब्रिज से। तो ये था my dear current electricity के तीन ऑब्जेक्टिव क्लासेस जिसमें हम लोगों ने सिर्फ थ्योरेटिकल क्वेश्चन किए हैं। अब जो कल से क्वेश्चन वीडियो आएगा आपका CURRENT ELECTRICITY का, उसमें हम लोग न्यूमेरिकल का डिस्कशन करेंगे माय डियर। तो आशा करता हूं आप सभी को शानदार तरीके से आज के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। वीडियो को शेयर करना है माय डियर, हर जगह वीडियो शेयर कीजिए और मॉर्निंग की क्लास जरूर देखिए माय डियर। मॉर्निंग की क्लास देखेंगे तभी आपका हर कंसेप्ट क्लियर हो पाएगा माय डियर।